नमस्कार, Pious आयुर्वेदा की खास पेशकश में आपका स्वागत है। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर इंद्रजीत कौर। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका।
नो।
और आज हम ऐसी बीमारी के बारे में बात करने वाले हैं जो इस बीमारी ने हर घर में, तकरीबन हर घर में अपने पैर पसार लिए हैं और ये बीमारी बेहद ही घातक सिद्ध हो सकती है किसी के लिए भी, क्योंकि ये बीमारी ऐसी है कि एक बार अगर किसी व्यक्ति को हो जाए तो वो जीवन भर उसका साथ नहीं छोड़ती। यहाँ पर हम एक व्यंग्य के तौर पर यह भी कह सकते हैं कि बहुत अच्छी तरीके से मित्रता निभाती है। तो जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं मधुमेह के बारे में, डायबिटीज़ के बारे में, जिसके बारे में हम विस्तार से मैम से जानकारी लेंगे। लेकिन इससे पहले एक ज़रूरी सूचना हमारे सभी दर्शकों के लिए ये है कि आप फ़ोन लाइन के ज़रिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। जो नंबर है वो टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। इन नंबर के ज़रिए आप हमारे साथ जुड़िए और जितनी भी आपकी समस्याएं हैं वो हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट के सामने रखिए। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि मधुमेह आखिर है क्या और ये किस-किस व्यक्ति को ज्यादा होने की संभावना रहती है। जी मैम।
ठीक है। मेनली जो डायबिटीज़ है वो दो तरीके का माना गया है। एक तो ये है कि जो हमारा पेनक्रियाज है ना वो इंसुलिन को शुगर को कंट्रोल करने का काम करता है।
हम्म, हम्म,
वहाँ से जो जूसेस क्रिएट होते हैं वो शुगर को ब्लड में जो शुगर की मात्रा है या ग्लूकोज की मात्रा है उसको नियंत्रित करता है और उसको आगे एसिमिलेशन में हेल्प करता है।
हम्म, हम्म,
तो जब पेनक्रियाज ही उसको स्क्रीट नहीं करेगा तो वो type one diabetes we call it कि वो आपका पेनक्रियाज ही उस काबिल नहीं है कि वो आपके शुगर को कंट्रोल कर सके।
जी।
दूसरी आ जाती है कि हम लोग को कुछ रीजंस बना देते हैं बॉडी के लिए कि वो इंसुलिन प्रोड्यूस करना बंद कर देता है।
हम्म,
एक तो है कि मतलब बाय बर्थ और बाद में जाके, या कई बार होता है कि पेरेंट्स को डायबिटीज़ है तो वो इफ़ेक्ट होता है, बट कई बार हम लोग अपने ही गलत आहार विहार से हम लोग ऐसी कंडीशंस क्रिएट कर देते हैं कि पेनक्रियाज शुगर को एसिमिलेट नहीं कर पाता और वो ब्लड में फिर उसकी मात्रा बढ़ती जाती है, क्योंकि बॉडी का मैकेनिज्म है कि वो हर चीज़ को एसिमिलेट करता है, वो वैसे ही उसको कंज्यूम नहीं करता, वो अपने हिसाब से उसको एसिमिलेट करके फिर उससे एनर्जी उससे उससे जनरेट होती है।
हम्म, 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 हम्म,
ठीक है, तो यहाँ पे ये होता है कि शुगर नहीं एसिमिलेट हो पाती तो वो ब्लड में ऐसे ही ट्रैवल करना शुरू कर जाती है।
हम्म,
तो वो जब ट्रैवल करना शुरू करती है तो वो बॉडी के बाकी पार्ट्स को भी इफेक्ट करना शुरू कर देती है।
हम्म,
तो इसीलिए शुगर को ज़्यादा डेंजरस माना गया है, क्योंकि इसके जो जो लेवल्स जब हाई हो जाते हैं तो वो बॉडी में तरह तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देते हैं।
हम्म, हम्म।
तो यहाँ पे मैं डायबिटीज़ का जो आयुर्वेद हिसाब से, हाँ।
तो इसी के साथ हमारे कार्यक्रम की पहली कॉलर हमारे साथ जुड़ गई हैं, बृजबाला अम्बाला से। अपनी समस्या रखिए।
Please check the number you have dialled.
तो लगता है किसी तकनीकी की वजह से कॉल कट गया है।
हाँ।
तो हम बात कर रहे थे डायबिटीज़ की और क्या-क्या प्रॉब्लम इसमें आ सकती है, इसके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। जी मैम।
हाँ, मैं यहाँ पे आयुर्वेद तरीके से ले गए कि आयुर्वेद में हम लोग बोलते हैं कि संप्राप्ति।
हम्म।
हम लोग ये बोलते हैं कि आपको कोई भी कंडीशन या कोई भी प्रॉब्लम एकदम से नहीं होती, उसकी पूरी संप्राप्ति बन जाती है, उसके लेवल्स होते हैं कि कैसी आप में दोषों का एक्यूमुलेशन होती है, फिर उनका प्रकोप होता है, फिर पूरी बॉडी में उसको कहते हैं प्रसर होता है, फिर स्थान संश्रय कि जिस बॉडी का जो हमारा पार्ट हमारा वीक होता है वहाँ पे वो जाके दोष या लक्षण वो इकट्ठे हो जाते हैं और उसी हिसाब से बॉडी में प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। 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 जी।
या फिर ये मैं बोलूँगी हर इंसान को शुगर नहीं होती, हर इंसान को बॉडी पेन नहीं होती, हर इंसान को है ना जोड़ों के दर्द की प्रॉब्लम नहीं होती।
हम्म।
ये जो हमारी बॉडी का जो भी पार्ट वीक होता है उसी हिसाब से हमें दिक्कत आती है।
जी बिल्कुल। तो अंबाला से फिर से बृजबाला हमारे साथ जुड़ गए हैं, अपनी बात रखिए। जी बृजबाला, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हेलो।
हाँ जी
जी
हेलो।
सर बोलिए,
हाँ ये हम बिहार ये हम बिहार से बोल रहे हैं।
जी, अपनी समस्या रखिए।
बोलिए जी बोलिए।
ये हम डायबिटीज़ है हमें और पैर हाथ में बहुत जलन देता है।
हम्म।
हम सलाह लेना चाहते हैं कि क्या करें।
और आपको डायबिटीज है क्या?
जी।
मैम देखिए, अभी हम उस पे आने वाले हैं कि इसके क्या लक्षण होते हैं, क्या साइड इफेक्ट होते हैं। तो जो शुगर का साइड इफेक्ट एक ये जो होता है कि हाथों और पैरों में जलन होनी शुरू हो जाती है या नमनेस होती है या सूनापन हो जाता है, वो सारी प्रॉब्लम्स इसी के कारण होती है। मैं आगे जाके आपको एक्सप्लेन भी करूंगी कि क्यों होती है हमारी बॉडी में। बहुत लोगों को ये पता ही नहीं चलता कि हमें ये ऐसा क्यों हो रहा है। तो मैं आपको वो सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगी कि आपको ये प्रॉब्लम होती है तो क्यों होती है। ठीक है, शुगर एक रीजन है इसका, बट शुगर कैसे इफेक्ट करती है आपकी बॉडी में, उसके लिए मैम आपने अगर यहाँ पे देखा होगा तो मैंने एक ना ऑयल बनाया है आप लोगों के लिए, जितनी भी ये सारी लॉस ऑफ सेंसेशन है, जो जलन होती है उसके लिए, उसको पोडिया केयर नाम दिया है। आपकी वो ये जो प्रॉब्लम है उसके लिए वो सबसे बेस्ट है। हमें क्या करना है, हमारी जो प्रॉब्लम ये इसलिए आती है क्योंकि हमारी नर्व सेंसेशन खत्म हो जाती है बॉडी में। हेलो, तो उसके कारण मैम आपको जलन वगैरह की फीलिंग होती है।
हाँ।
हाँ तो इसके लिए क्या उपचार है?
मैम एक आप ये जो नंबर्स आपको फ्लैश हो रहे हैं वहाँ पे कॉल करके आप वो लड़की से पूछेंगे, वो ना आपको ऑयल लगा के गर्म पानी में थोड़ी देर रखना है, जिससे आपके ये जो नमनेस हो रही है इस पार्ट में, आपको जो जलन हो रही है या कोई और प्रॉब्लम हो रही है, तो उसको आप गर्म पानी में टकोर करके रखेंगे तो आपकी वहाँ पे नसें जो हैं वो रीजनरेशन रीजनरेट होना शुरू हो जाती हैं, जिससे आपको ये जलन वगैरह नहीं होगी। और वो ऑयल है जो न्यूट्रिशन का काम करता है। हमारी ये जो नसें होती हैं डायबिटीज में वो श्रिंक होना शुरू हो जाती हैं मैम।
तो कैसे मिलेगा, हम मंगाना चाहेंगे तो?
पोडिया केयर ऑयल है मैम, आपको नंबर एक फ्लैश हो रही है, वहाँ पे आप कॉल किए, वो आपको डिटेल में बता देंगे।
जी, इसका कॉस्ट क्या पड़ेगा?
मैम वो बता देंगे आपको, बट वो सबसे बेस्ट है। अभी मैं एक्सप्लेन करूँगी कि वो ऑयल कैसे काम करता है, फिर आप डिटेल में पूछ लेना, मैं वैसे समझाऊँगी यहाँ पे।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो अभी हम हमारे दर्शकों की कॉल भी आने शुरू हो गए हैं और आज के ही विषय के ऊपर जो दर्शक हैं वो अपनी समस्याएँ रख रहे हैं। एक अभी कॉलर आई थी ब्रिजबाला, जिन्हें हाथ में जलन होती थी, हाथ पैर में जलन होती थी, तो क्या ये भी एक लक्षण है डायबिटीज का?
जलन होती है, हाथ में होती है, पैरों में भी होती है ये। हाँ, ये सारे लक्षण हैं। मैं, मैं अ, मैंने ये क्यों उठाया है कीर्ति, क्योंकि आज की डेट में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है ना शुगर की, एंड सब लोग इसी उस पे लगे हुए हैं कि हमें इसको कंट्रोल करना है। कंट्रोल इज़ वन पार्ट है ना, बट इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, इसके साइड इफेक्ट होते हैं, मैंने उस पर बहुत ज़्यादा स्टडी करी है क्योंकि हाँ।
और इसी के साथ हमारे अगले कॉलर बिलासपुर से राकेश हमारे साथ जुड़ गए हैं। राकेश, अपनी समस्या रखिए।
जी मैडम नमस्कार।
नमस्कार।
आ, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आपका प्रोग्राम बहुत ही इन्फॉर्मेशन देने वाला है। लोगों को बहुत सी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जिनके बारे में वो बातचीत नहीं कर पाते, लेकिन आपके प्रोग्राम के माध्यम से आयुर्वेद का जो खासकर जो रेमेडीज हैं बहुत ही अच्छी लग रही हैं हम लोगों को।
सही बात है। Thank you sir.
मे, हाँ, मेरी प्रॉब्लम ये है मैडम कि मुझे खराटे बहुत आते हैं और खराटों की वजह से जो है मेरी फैमिली बड़ी परेशान है, खासकर वाइफ बड़ी परेशान है, फ्रेंड सर्कल जब हम कहीं बाहर जाते हैं तो वो परेशान रहते हैं।
<laughs> हम्म।
तो इसकी कोई रेमेडी बताइए, क्या करें?
हाँ अ, ठीक है, वो थोड़ा सा इस टॉपिक से हटके हो जाएगा, बट मैं बताऊँगी ज़रूर, क्योंकि अ, ये हमें खराटे पता क्यों आते हैं, ये जो हमारा ये एयर पैसेज है नाक से लेके हमारे ब्रेन तक, जो हम लोग जब सांस लेते हैं तो ये सारे साइनसेस सब इंटरकनेक्टेड हैं, ठीक है।
जी।
तो जब हमारे यहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है या सोचो कि म्यूकस की इन्फ्लेमेशन हो जाती है, वहाँ पे कोई इन्फेक्शन हो जाती है हमें, तो ये जो म्यूकस है ना, म्यूकस में इन्फ्लेमेशन हो जाती है, वहाँ पे सोजिश हो जाती है, जिससे जो एयर पैसेज है ना वो ब्लॉक हो जाता है।
ठीक है, एक तो हवा ने निकलना है, जब हम सोते हैं, हम सांस लेते हैं, हवा को एक तो इजी निकल जाती है। एक ये होता है कि उससे एयर पैसेज जब आपका ब्लॉक हो गया तो एयर जो निकलेगी वो घर्षण करते हुए निकलती है, तो उसी को स्नोरिंग हम लोग बोलते हैं, वो जो खराटे हमें निकलते हैं। ठीक है, आपने ये आ, आ, हम लोग जो उज्जई करते हैं प्राणायाम में, एक उज्जई हम लोग जब करते हैं तो उसमें हम लोग यही बोलते हैं कि आपने ऐसी आवाज़ निकाली है जैसे खराटे हम लोग लेते हैं, तो उसमें हमें जो एयर ब्रीद करते हैं वो इतने फोर्स से करते हैं कि वो आवाज़ क्रिएट हो। तो यहाँ पे ऐसे ही होता है। इसके लिए सबसे बेस्ट आपके लिए है आ, कि आपने ना स्टीम लेनी है नमक वाले पानी से,
जी।
वो एंटी इन्फ्लेमेटरी है, उसमें थोड़ी सी फिटकरी भी मिला सकते हो, तो वो एंटी इन्फ्लेमेटरी होने के कारण वहां पे जो आपका म्यूकस जमा हुआ है उसको निकाल देगा।
जी जी।
म्यूकस निकल जाएगा तो आपकी जो एयर है वो आराम से अंदर जानी शुरू हो जाएगी और आपके ये खर्राटे जो हैं धीरे धीरे कम हो जाएंगे। और अगर आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट चाहिए तो साथ में आप बादाम रोगन डालना शुरू कर लो, तो उससे जल्दी इफेक्ट आना शुरू हो जाएगा।
जी मैडम, इसमें स्मोकिंग है।
जी।
हाँ जी,
तो लगता है कॉल कट गई है। बहुत बहुत शुक्रिया राकेश हमारे कार्यक्रम के द्वारा जुड़ने के लिए। तो यहाँ पर विषय पर दोबारा से लौट कर आते हैं। हम बात कर रहे थे डायबिटीज़ की कि किस किस वजह से डायबिटीज़ होता है और इसके क्या क्या लक्षण होते हैं। जी मैम।
हाँ, डायबिटीज़ मेनली दो तरीके का होता है ना।
हम्म।
एक तो बॉडी नहीं प्रोड्यूस करती, एक हम बॉडी को फोर्स कर देते हैं कि उसको इतने प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं कि वो प्रोड्यूस करना बंद कर देता है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम लोग बहुत बार रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उसको टाइप टू कह देते हैं। तो ये होता क्या है, यहाँ पे मैं खुद का ही एग्जांपल दूंगी कि कोई भी हेल्दी है लाइक, और मेरी एक्सरसाइज खैर बहुत हो जाती है, कई लोग हैं कि हेल्दी हैं बट लैक ऑफ एक्सरसाइज है, तो वहाँ पे क्या होता है कि लैक ऑफ एक्सरसाइज के कारण हमारी बॉडी में कफ का प्रकोप होना शुरू हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
कफ, मांस, मेद, ये जो धातुएं हैं वो कफ को रिप्रेजेंट करती हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके साथ अगर हमें जैसे कफज हमारी प्रकृति होगी, उसके साथ हमें जब हम लोग काम नहीं कर पाते अपना प्रॉपरली, हम लोग मूवमेंट नहीं कर पाते, तो एग्रेशन बढ़ता है ना।
हम्म। हम्म।
पित्त का जब प्रकोप हो जाता है, एसिडिटी हो रही है, हम लोग मेटाबॉलिज्म हमारा प्रॉपर नहीं हो जाता, जब उसके साथ पित्त का प्रकोप होता है तो पित्त से क्या होता है, ये मांस और मेद जो है वो डिजॉल्व होना शुरू हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब वो डिजॉल्व होना शुरू हो जाते हैं तो वो एक आ, हम लोग उसको बोलते हैं कि सेमी सॉलिड सा मिक्सचर हमारी बॉडी में बनना शुरू हो जाता है।
हम्म। हम्म।
वो जब ऐसा बनेगा मिक्सचर, वो हमारी अब किडनीज पे प्रेशर डालना शुरू हो जाता है।
हम्म।
तो जब किडनीज में प्रेशर डालेगा, जो ये बार बार यूरिन की प्रवृत्ति होती है, तो ये सिम्टम वहीं से आता है।
हम्म।
सबसे पहला सिम्टम जो हम लोग बोलते हैं कि अगर कोई डायबिटीज है तो बार बार यूरिन की प्रवृत्ति होती है।
बार बार यूरिन आना। हम्म।
तो आयुर्वेद में हमने उस टाइम हमारे ये माइक्रोस्कोपिक इन्वेस्टिगेशंस नहीं होती थी, तो हमारा एक लक्षण आज भी पेशेंट को देखने का ही है कि हम उसको यूरिन चेक करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यूरिन की जो कलर होते थे उसी हिसाब से हम लोग बताते थे कि आपको ये डायबिटीज़ है, कफज है, ये मैंने कफज टेन टाइप्स की होती हैं।
हम्म।
और इसके आगे हमने ये भी लिखा हुआ है कि कफज जब होती है तो वो साध्य होती है और पित्तज जो होती है वो थोड़ी याप्य, याप्य मीन्स कि आप medicine लेते रहते हो, आप कंट्रोल रहते हैं।
हम्म। हम्म।
जब उसमें वात का, दोनों के साथ जब वात का प्रकोप हो जाता है तो वो एक कंडीशन आ जाती है जिसको हम लोग बोलते हैं डायबिटिक न्यूरोपैथी, वो क्रिएट हो जाती है बॉडी में।
हम्म। हम्म। जी।
वहां पे जाके हम उसको असाध्य बोलते हैं। असाध्य मीन्स कि वो ऐसे ही चलेगा, आपको मेडिसिन साथ साथ ले, लेते रहना पड़ेगा, आपको खुद को कंट्रोल करना पड़ेगा।
जी। जी।
तो इस हिसाब से हम लोग कैटेगराइज करते हैं आयुर्वेद में मधुमेह को।
हम्म। हम्म।
बट यहाँ पे मैं बता रही थी कफ और पित्त का संगम हो गया, वो क्लेद बन बन गया है ना, और यूरिन की बार बार उसकी सिक्रीशंस होनी शुरू हो जाती हैं।
हम्म। जी, जी। हम्म।
तो इससे क्या होता है कि बॉडी में जैसे यूरिन की प्रवृत्ति होनी शुरू हो गई, उसके बाद क्या होता है कि हमारा जो मेटाबॉलिज्म है वो स्लो हो जाता है।
हम्म। हम्म।
मेटाबॉलिज्म थोड़ा सा लंबा है बट समझ लेंगे मुझे लगता है, है ना, क्योंकि ऐसे बड़ी मुश्किल है मैं शॉर्टकट मारूँ तो।
हम्म। जी, जी।
जब मेटाबॉलिज्म नहीं ठीक होगा तो हमारा जो लीवर है वो काम नहीं करता, क्योंकि पित्त जो है लीवर का स्थान है, लीवर का स्थान है पित्त का।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो पित्त हमारा लीवर काम नहीं कर रहा, पैनक्रियास काम नहीं कर रहा।
हम्म।
उसके बाद क्या होता है कि लीवर एसिमिलेशन ऑफ फूड नहीं हो पाती हमारी प्रॉपरली, प्रॉपरली नहीं हो पाएगी तो हमें कॉन्स्टिपेशन रहनी शुरू हो जाती है।
जी। जी।
कॉन्स्टिपेशन रहती है,
तो यानी कि कॉन्स्टिपेशन भी इसमें एक ऐसा लक्षण है कि जिससे थोड़ा हम पता लगा सकते हैं कि हाँ शायद ये बीमारी हमें होने वाली है या फिर
हम्म, नहीं, उससे पहले ही पता लग जाता है कीर्ति, पेशेंट्स को बहुत पहले ही पता लग जाता है, ये तो बाद की स्टेजेस आती हैं।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अब अब आपको ये जो प्यास की प्रवृत्ति है, ये सारी चीजें जब हमारा कफ और पित्त बढ़ता है ना तभी पता चलना शुरू हो जाता है कि हमारी बॉडी में कुछ चेंजेस आती हैं।
जी, तो मेरे ज़हन में एक सवाल यही आ रहा है कि जिस तरह से हमने कई लोगों से सुना भी है कि ये जो शुगर है ये एक बार अगर हो जाए तो कंट्रोल में नहीं आता, तो क्या वाकई ये सच में है ऐसा कि कंट्रोल नहीं?
नहीं, ये कंट्रोल में आता है, शुगर कंट्रोल में आता है, क्योर नहीं होता।
जी, लेकिन खत्म नहीं होता।
क्योर हमें आ, हमें इनके सिम्टम्स और उन सारी चीज़ों को हमें कंट्रोल में रखना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
हमें मूवमेंट, यहाँ पे मैं ये रामदेव जी का एक एफर्ट ज़रूर मैं यहाँ पे सराहनीय है, जो वो बोलते हैं देखो अगर आपका पेनक्रियाज ने काम नहीं कर रहा तो हम उसको रिजुविनेट करें, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, पर अगर हम लोग रिस्पॉन्सिबल हैं उसके लिए, हाँ।
जी। तो अगले दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं प्रदीप जायसवाल सोनभद्र से। जी, अपनी समस्या रखिए।
सोनभद्र से। हमें जो है वो सर पे हमारे जो है वो पूरे चिट्टे चिट्टे हो गए हैं, बाल छिलवा दिए हैं। तो उसमें क्या हम करें, किस डॉक्टर से मिले, कोई सलाह चाहते हैं।
क्या स्किन पे?
सर पे बाल बाल जो सर नहीं है ऊपर तो सर पे स्किन पे पूरा जो है चिट्टे चिट्टे टाइप के हो गए हैं।
हाँ हाँ। नहीं, फिंसी हुई है या बाल चिट्टे हो गए हैं?
बाल नहीं, बाल सही है।
बाल सही हैं, सर में हुआ है।
हाँ, सिर्फ सर में हुआ है।
अच्छा, तो आपको डायबिटीज है क्या?
नहीं, कुछ नहीं, कोई नहीं है, बीमारी है, सब सही है, सिर्फ वही है बाल के स्किन के ऊपर है।
हम्म। अच्छा, मुझे आप ये बताइए, आप स्मोकिंग वगैरह करते हो, कुछ ऐसी चीज लेते हो स्मोकिंग वगैरह?
तो उस पर किससे सर? नहीं नहीं, कुछ नहीं।
Are you sure?
Sure, कुछ नहीं।
कुछ वो आजकल वो जर्दा जुर्दा भी बहुत लोग खाते हैं।
अब असल में नहीं नहीं, वो पढ़ रहा है स्कूल में, उसमें कोई दिक्कत नहीं है उसको। और उसके सर में सिर्फ वही एक प्रॉब्लम है जो कि स्किन जो है चिट्टा चिट्टा हो गया है। तो बाल एज है उसका, एज है चौबीस साल करीब है।
एज कितनी है? चौबीस साल। देखिए उनके बॉडी में ना ड्राइनेस हो रही है और ब्रेन को पूरी न्यूट्रिशन नहीं जा रही, तो इसलिए उनकी स्किन जो है वो एक तरीके से ड्राई हो रही है।
जी।
एक तो उनके नाक में बादाम रोगन डालिए, एक मसाज भी बादाम रोगन से करिए, उनके ब्रेन हेड की मसाज करें आप, उससे उनकी वो चीज ठीक हो जाएगी। बट साथ में उनको बोलो कि पानी खूब पिए।
पानी खूब पिए। वो बादाम रोगन बोले हैं, डाबर का आता है, उसका क्या?
हाँ, जो भी आपको मिले वहां पे आप वो ले सकते हो।
अच्छा, इसको पीना है कि लगाना है इसको?
लगाना भी है और नाक में भी डालना है।
अच्छा, हमारा मतलब
और ए डेली उनको बोलो कि एक चौथाई चम्मच हल्दी लेना शुरू करो, अगर कोई भी मेडिसिन नहीं लेनी तो हल्दी लो, कुछ ना कुछ इन्फेक्शन है वो उससे ब्लड में क्लियर हो जाएगी हल्दी से।
अच्छा, ठीक है मैडम।
ठीक है सर, वो ठीक हो जाएगी। और नहीं होती तो पंद्रह दिन बाद आप मुझे कॉल करें।
ठीक है, ठीक है, नहीं होगा तो हम आपको पंद्रह दिन बाद।
हाँ, मुझे कॉल करें पंद्रह दिन बाद।
ठीक है।
अच्छा, हम लोग यहाँ पे थे कि वात का प्रकोप होना शुरू हो जाता है उस आ, क्योंकि सी जब फूड जो है हमारा एलिमिनेट नहीं होता तो वहाँ पे उसकी फर्मेंटेशन होनी शुरू हो जाती है।
जी। हम्म।
कोई भी चीज़ हम लोग एक दिन रखते हैं तो आप देखो शाम को बबल्स बनने शुरू हो जाते हैं।
हम्म।
तो ऐसे ही होता है जो इंटेस्टाइन्स में हमारे ना बबल्स बनने शुरू हो जाते हैं, तो वो फर्मेंटेशन होगी, बबल्स बनने शुरू हो गए और एयर का जो है नेचुरल प्रकृति जो है उसकी अपवर्ड मूवमेंट है, वो ऊपर की ओर जाना शुरू होते हैं, ऊपर की ओर जाना शुरू होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे हमारे ना डायफ्राम होता है, मैं कल उसकी इमेज दिखाऊंगी कि कैसे हमारे ऑर्गन्स, आज हम लोग डायबिटीज के दिखा रहे हैं।
हम्म।
तो ये डायफ्राम है, डायफ्राम जो है हमारे अपर और लोअर एब्डोमेन को अलग-अलग करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो इंटेस्टाइन्स हैं वो नीचे हैं, उसके ऊपर लंग्स हैं, उसके ऊपर उसके साथ हमारा हृदय है, हार्ट है, ये सारे ऑर्गन्स हैं, मेन वाइटल ऑर्गन्स जिसको हम लोग बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जब प्रेशर बढ़ना शुरू हो जाता है हमारे इंटेस्टाइन्स में, वो डायाफ्राम के ऊपर प्रेशर डालती हैं।
हम्म।
डायाफ्राम के ऊपर प्रेशर डालता है तो उसके ऊपर हृदय आ गया, हाइपरटेंशन होगी, ठीक है, दिल को मतलब उसको स्पेस कम मिल रही है हार्ट को धड़कने के लिए, उसको एक्सपेंड करने के लिए, और उसके क्योंकि जगह कम हो गई तो पेट बढ़ना शुरू हो गया, हार्ट के ऊपर प्रेशर आना शुरू हो गया और लंग्स के ऊपर प्रेशर आना शुरू हो गया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आपने देखा होगा कि डायबिटिक बहुत लोग होते हैं जिनको खांसी नहीं हटती, वो इसीलिए नहीं हटती क्योंकि उनके लंग्स के ऊपर प्रेशर होता है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी।
हाइपरटेंशन हो जाती है, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है because heart के ऊपर प्रेशर आ गया। तो ये सारी चीज़ें हमें जब, हमें जब प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं तो ये मल्टीपल प्रॉब्लम जब हो जाती हैं तब कंडीशन ज़्यादा ख़राब होनी शुरू हो जाती है,
हम्म। हम्म। जिसे कंट्रोल करना बेहद ज़रूरी है।
जिसे कंट्रोल करना, इसीलिए हम लोग ये इतना एम्फेसाइज करते हैं कि आप एक्सरसाइज ज़रूर करो, आप डेली वॉक करो, आपको कोई
हम्म। तो कौन-सी इसमें एक्सरसाइज़ हैं जो लाभदायक सिद्ध होंगी?
हाँ, एक तो वॉक, मतलब आप 3 या 4 किलोमीटर वॉक आप ज़रूर करो, तो वो क्या है आपके इंटेस्टाइन्स की मूवमेंट को ठीक रखेगी, वो आपके बाकी बॉडी के पार्ट्स को हेल्दी रखेगी।
जी। हम्म। हम्म।
और दूसरा, जब हम लोग एक्सरसाइज, जब हम लोग वॉक भी करते हैं ना, तो उसमें क्या होता है, हमारी बॉडी को ज़बरदस्ती ऑक्सीजन इनटेक करनी पड़ती है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
आप चाहो ना चाहो ऑक्सीजन अंदर जाएगी जाएगी।
जाएगी।
तो ऑक्सीजन से ऊपर रिजुविनेशन के लिए कुछ भी नहीं है।
हम्म।
जितनी ऑक्सीजन अंदर जाएगी आपका ब्लड पतला रहेगा, आपका उसको इजी वो धमनियों से पास होता रहेगा, जितना इजी फ्लो रहेगा ब्लड का उतनी आपकी प्रॉब्लम्स कम रहेंगी।
हम्म। हम्म।
So this is the sequence कि हमने जो, इसलिए फिर आ जाती है कि मेन एबीसी कि आपने बॉडी में लिपिड्स नहीं इकट्ठे होने देने।
ji. हम्म। हम्म, हम्म।
अब जब वो बॉडी से नहीं निकलते, वो क्या कहते, जब एसिमिलेशन प्रॉपर नहीं हो पाती तो जो ब्लड वेसल्स हैं हमारी ना, ब्लड वेसल्स के अंदर वो डेपोजिशन होनी शुरू हो जाती है वो शुगर की।
हम्म। हम्म। जी।
जब इसीलिए ब्लड में शुगर आती है क्योंकि वो धमनियों में ब्लड में पास हो रही है, इसीलिए ब्लड में आती है।
हम्म। हम्म। तो ये एक लंबी प्रक्रिया है कि किस तरह से
ये बहुत लंबी प्रक्रिया है। मतलब आप कई बार हम लोग सोचते हैं कि भगवान का मतलब सिस्टम देखो आपने कहाँ से वो शुरू हो रही है प्रॉब्लम और कहाँ जाके आ रही है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
पहले इसमें इसलिए वहाँ पे आ जाते हैं कि ऑक्सीजन इंटेक करो क्योंकि वो आपका दिमाग ठीक रखेगी।
हम्म, हम्म।
वो दिमाग जितना पंप कर पाएगा, जितना वो हार्मोन्स क्रिएट कर पाएगा, उतना आपका पेनक्रियास।
तो मैम ऐसे में एक सवाल ये भी है कि जिस तरह से आजकल देखा जा रहा है कि कितना पॉल्यूशन है और ऑक्सीजन कहीं न कहीं कम होती जा रही है, ओज़ोन लेयर की अगर हम बात कर लें, तो ये प्रॉब्लम तो मेरे ख़्याल से बहुत से लोगों को फेस करनी पड़ रही होगी आज के टाइम में।
हाँ, हाँ, हाँ। बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल अ, हमने जब Pious ऑयल लिया था, याद होगा, तो वहाँ पे मैंने यही बोला था कि डायबिटीज़ जो है एपिडेमिक हो रही है, क्योंकि दिमाग हमारा कंज्यूम कहीं और हो रहा है।
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
ब्रेन ने ट्रिगर करना है आपका, ब्रेन ने आपको लेसन देना है कि भाई ये पेनक्रियाज का काम है, उसने इंसुलिन सिक्रीट करनी है।
हम्म। हम्म।
अब ब्रेन तो लगा हुआ मैसेज पढ़ने में, ठीक है, तो वो उसको याद ही नहीं रहता कि मैंने ये पीरियड्स, अगर यहाँ पे पेनक्रियाज की बात कर रहे हैं, अगर लड़कियों में चले जाओ तो उनको ये होता है कि भाई उसको याद ही नहीं कि आज कौन सा डे है, मैंने कौन सा हार्मोन सिक्रीट करना है, ये इसको रप्चर भी होना है, एग को रप्चर भी होना है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ऐसे ये सारी कॉम्प्लिकेटेड जो है, कॉम्प्लिकेशन इतनी ज़्यादा जो आ रही हैं, वो हमने ब्रेन को बिजी कर दिया है इसमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब मैं देखूँ कि बाकी चीज़ों का इतना योगदान नहीं है, हम लोग खुद अपने कल्प्रिट बन रहे हैं, हम लोग खुद के लिए।
हम्म। लेकिन हम ऐसे अ, जिन जिन फ़ोन मोबाइल फ़ोन की वजह से हम लगातार बीमार हो रहे हैं, उन्हीं मोबाइल फ़ोन पे हम लगातार ये मैसेज पढ़ते रहते हैं कि हम ये करें तो ठीक हो जाएँगे, ये करें तो ठीक हो जाएँगे, लेकिन बावजूद इसके हम मोबाइल फ़ोन को छोड़ नहीं रहे हैं कहीं न कहीं।
हाँ। नहीं छोड़ रही है। और वहां पे एक मैसेज और भी है, अगर किसी ने ध्यान से पढ़ा हो, कि वो कहते हैं कि इतना ज्ञान बढ़ रहा है फिर भी कम क्यों नहीं हो रही प्रॉब्लम।
हुँ। हुँ।
वो इसलिए कि कहते हैं कि फॉरवर्ड करने में सब लोग लगे हुए हैं, पढ़ के उस पर अमल करने में नहीं है।
जी, जी।
आप सोचो कि मैं डेली एक या दो टिप्स जरूर डालती हूँ कि हाँ अगर किसी को इस इसमें से कुछ अच्छा लगेगा तो किसी का कुछ भला हो जाएगा।
अमल करने में नहीं है। हुँ। हुँ।
बट मैंने देखा कि लोग <laughs> नहीं पढ़ता कोई और ना ही कोई बहुत ज़्यादा ध्यान देता है।
हुँ। अमल करता उस पे।
नहीं, हम लोग इतनी ज़्यादा अपनी जित, जितनी भी हमारी इंफॉर्मेशन है, नॉलेज है, हम उसको इतना शेयर करने की कोशिश करते हैं कि एटलीस्ट अपना टाइम आप बाउंड कर लो कि हमने आधा घंटा इस पे रहना है या पौना घंटा रहना है, क्योंकि इतनी बीमारियां हो रही हैं यार।
जी, जी। हुँ। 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 हुँ।
आईज़ जो है, आईज़ वीक हो रही हैं, बच्चों की वीक हो रही हैं।
हुँ।
आप उनको आईपैड पकड़ा देते हो छोटे छोटे बच्चों को, छोटे छोटे बच्चे, मैं बताऊँ मैंने इस पे इतना वर्क करना कब शुरू किया, जब मेरे पास एक तीन साल का बच्चा आया।
हुँ। हुँ। हुँ।
वो कित काफ़ी साल पहले की बात है। तो मैंने ये ना वूंड, इसमें डायबिटीज़ में क्या होता है ना, वूंड हो जाते हैं जो नॉन हीलिंग हो जाते हैं, क्योंकि जब तक शुगर की मात्रा आपकी बॉडी में नहीं ठीक होती तब तक आपके वूंड नहीं, वो हील ही नहीं हो पाते हैं ना।
हुँ। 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 जी।
तो कोई भी रीज़न रहे उसका वूंड का।
हुँ।
तो मैंने वो जब शुरू किया तो मेरे पास एक बच्चा आ गया ट्रीटमेंट के लिए, and I was so upset. मैंने उसको बोला कि I did not, मतलब मेरे को ये उम्मीद नहीं कि मैं तुझे इतने छोटे बच्चे को देखूंगी।
जी, जी।
तो उस उस दिन के बाद से मैंने इस पे स्टडी करनी शुरू करी थी कि बच्चों को डायबिटीज़ ना हो, तो मैंने पेरेंट्स को गाइड करना है।
हुँ।
मतलब मुझे ये था कि मैं इसकी एबीसी पे जाऊंगी कि कहाँ से ये शुरू हो रही है प्रॉब्लम। तो अब हो गई है बच्चे को तो हमें उसको ट्रीट करना है।
जी।
सो मैं यहाँ पे, हाँ
जी, यानी कि ये बीमारी इतनी ज़्यादा घातक है कि इससे छोटे बच्चे भी अछूते नहीं हैं।
नहीं है,
कहीं न कहीं छोटे-छोटे बच्चों को भी ये बीमारी शुरू हो गई है और ये बीमारी मधुमेह की जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ये ऐसा विषय है जिसके ऊपर जितनी मर्जी बात करें तो ये कार्यक्रम भी हमारे लिए छोटा पड़ जाएगा। तो कल विस्तार से इसके ऊपर फिर से चर्चा करेंगे कि क्या-क्या इसमें और लक्षण हैं और इसकी रोकथाम के लिए क्या किया जाए। और मैम ने एक ऑयल भी ईजाद किया है, तो उसके बारे में भी कल हम विस्तार से इसके ऊपर चर्चा करेंगे।
हाँ वो Pious है, हाँ।
लेकिन फिलहाल नमस्कार।